Hello everyone, welcome to learnerbee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं class10 science की बुक का चैप्टर 12 Electricity के एक्सरसाइज क्वेश्चंस। तो जो NCERT की बैक एक्सरसाइज है वो देखने वाले हैं हम Electricity चैप्टर की, क्योंकि इससे पहले वाले जो क्वेश्चंस हैं वो कवर हो चुके हैं। पहला है इसका, देखो, a piece of wire of resistance R, एक वायर है उसका जो रेजिस्टेंस है वो आर है, उसको हमने पांच टुकड़ों में जो है तोड़ दिया है। These parts are then connected in parallel. हमने पांच टुकड़ों में तोड़ दिया और फिर उसके बाद हमने इनको इस तरीके से पैरेलल में सबको कनेक्ट कर दिया। If the equivalent resistance of this combination is R, then the ratio of R R dash is. तो देखो क्या होगा, आंसर होगा हमारे पास यहाँ पर D Q. We know that resistance जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इस तरीके से होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है लेंथ के, मतलब लेंथ जितनी ज़्यादा होगी तो रेजिस्टेंस उतना ज़्यादा कम हो जाएगा, मतलब उल्टा होगा, रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, अगर लेंथ ज़्यादा है तो रेजिस्टेंस कम होगा और लेंथ कम है तो रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा। As the wire is cut into five parts, wire को हम लोगों ने पांच पार्ट में कट कर दिया है तो नया रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, आर बाय फाइव हो जाएगा। पहला बड़े वाले वायर का रेजिस्टेंस are था, फिर हमने पांच पार्ट्स में कट कर दिया तो R by five, R by five इस तरीके से पांच पार्ट में कट करने के बाद हर पार्ट का जो रेजिस्टेंस है वो आर बाई फाइव होगा। समझ में आ रहा है ना, क्योंकि पहले जो था वो आर था पूरे का, पूरे के पूरा जो वायर था उसका रेजिस्टेंस are था, फिर जब हमने इसको पाँच पार्टों में काट दिया तो हर वायर का, हर छोटे वायर का resistance R by five, R by five ऐसे करके हो गया, आर बाई फाइव हो गया सबका, ठीक है। When these four wires joint partially, फिर उसके बाद अगर हम लोगों ने इनको पार्शियली जॉइंट किया है तो आर डैश अपॉन are करके हम लोग निकाल लेंगे। तो आर डैश जो था, जो छोटे वाले थे ये वाले, ये आर अपॉन फाइव था और नीचे आर आ जाएगा, तो R upon five upon five और फिर डिवाइड में फाइव, तो आर अपॉन ट्वेंटी फाइव, इस तरीके से आर अपॉन ट्वेंटी फाइव ये हमारे पास आंसर आ जाएगा, ठीक है, आ जाएगा आंसर हमारे पास आर अपॉन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया रेशियो ट्वेंटी फाइव का, R upon twenty five, R dash और R is equals to one upon twenty five है, राइट, इस तरीके से आया है। तो अब हम ऐसे करेंगे कि R dash is equals to R ऊपर जाएगा और नीचे ट्वेंटी फाइव आएगा, और फिर इस ट्वेंटी फाइव को हम इधर ले जाएंगे तो R is equals to R dash twenty five ऐसे करके आ जाएगा आंसर। तो इसलिए हमारा आंसर ट्वेंटी फाइव आया, क्योंकि पांच भागों में काट दिया था तो हर one upon five, one upon five इस तरीके से हो गया। इन सबको फिर हम लोगों ने जब मल्टीप्लाई करा, ऐड करा, तो हमारे पास इस तरीके से आंसर आ गया फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following terms terms does not represent electrical power in a circuit. तो इनमें से इलेक्ट्रिकल पावर कौन सा रिप्रेजेंट नहीं करता है, तो बी वाला, ठीक है, सर्किट में इलेक्ट्रिकल पावर नहीं रिप्रेजेंट करता है। P is equals to V square by R होता है, P is equals to I square R होता है, और P is, और P is equals to V I. P के तीन फॉर्मूले होते हैं, एक ये, एक ये और एक ये, तीन फॉर्मूले होते हैं, ये वाला नहीं होता, तो बी वाला नहीं है, यही नहीं पूछा गया है। क्वेश्चन थ्री है, electric bulb is rated two twenty volt and hundred watt. एक इलेक्ट्रिक बल्ब है, ठीक है, एक ऐसे करके बल्ब है, हम्म, वो हम लोगों का जो उसकी रेटिंग है, वो पावर उसकी है कितनी, हंड्रेड वॉट, हंड्रेड वॉट की पावर है और वोल्टेज कितनी है उसकी, वोल्टेज है उसकी टू ट्वेंटी वोल्ट, ठीक है। पावर जो है वो हंड्रेड वॉट की है और वोल्टेज जो है वो टू ट्वेंटी वोल्ट की है, ठीक है। When it is operated on one hundred ten volt, जब वो वन हंड्रेड टेन वोल्ट पर ऑपरेट करेंगे तब पावर कंज्यूम will be, जब वन हंड्रेड टेन वोल्ट पर इसको हम लोग ऑपरेट करेंगे तो पावर कितनी कंज्यूम होगी ये हमें बताना है। तो पावर का हमें देखो पी हमें क्या गिवन है, हमारे पास वॉट गिवन है, तो P is equals to V square upon R है ना। तो R is equals to R इधर चला जाएगा तो वी स्क्वायर अपॉन पी कर देंगे। तो वी की जगह आप लोग आप रखोगे टू ट्वेंटी, राइट, क्योंकि पहले देखो टू ट्वेंटी था तो हमारे पास हंड्रेड आया था, तो टू ट्वेंटी का स्क्वायर, फिर पावर हमारे पास हंड्रेड थी तो रेजिस्टेंस हमारे पास आ जाएगी टू ट्वेंटी स्क्वायर, यानी कि टू ट्वेंटी को दो बार मल्टीप्लाई करोगे two twenty to two twenty upon hundred, zero से जीरो, जीरो से zero, twenty two into twenty two हमारे पास आ जाएगा four eighty four, resistance four eighty four ohm आ जाएगा। फिर उसके बाद जब इस आर को हम वन हंड्रेड टेन वाले वोल्ट से कनेक्ट करेंगे तो P is equals to one hundred ten into one hundred ten और अपॉन में फोर एटी फोर, तो अब पावर आ जाएगी हमारे पास ट्वेंटी फाइव वॉट. तो जब हम लोग वन हंड्रेड टेन वाले वोल्ट से कनेक्ट करेंगे तो पावर हमारे पास क्या आ जाएगी, पावर हमारे पास आ जाएगी ट्वेंटी फाइव वॉट. तो ये वाला हमारे पास आंसर आ जाएगा। इसमें हमारे पास क्या था, देखो पहले हमारे बोल रखा था कि टू ट्वेंटी वॉट, वोल्ट से कनेक्ट कर रहे हैं तो हंड्रेड वॉट आ रहा है, तो जब हम इसको टू हंड्रेड टेन वॉट से कनेक्ट करेंगे तो कितने वॉट आएगा ये हम लोगों को निकालना था, तो वो हमने इस वाले फॉर्मूले में रख के निकाल लिया। क्वेश्चन फोर है, two conducting wires of the same material and of equal length and equal diameter are first connected in series and then parallel in a circuit across the same potential difference. The ratio of heat produced in series and parallel combination would be, देखो दो कंडक्टिंग वायर्स है, दो वायर्स है सेम मटेरियल के, ठीक है, सेम मटेरियल है, सपोज करो दोनों के दोनों एल्यूमिनियम के हैं, इनकी लेंथ भी बराबर है और इनकी जो चौड़ाई है वो भी बराबर है, लेंथ भी बराबर है, डायमीटर भी बराबर है। तो पहले तो इनको जो है सीरीज़ में कनेक्ट कर दिया और फिर उसके बाद इन लोगों को जो है पैरेलल में कनेक्ट कर दिया है। तो ratio of heat produced in series and parallel combination, तो सीरीज़ और पैरेलल में जब कनेक्ट किया था तो उनका रेशियो क्या आएगा, रेशियो निकालना है। तो रेजिस्टेंस आर जो है वो as the resistance R depends on resistivity rho, तो आर जो है वो रो पे डिपेंड करता है, लेंथ एल पे and the cross section A पे। तो आर जो है वो रो पे डिपेंड करता है, एल पे डिपेंड करता है और ए पे डिपेंड करता है। आर रो पे, एल पे और ए पे, इन तीन चीज़ों पे जो है आर डिपेंड करता है, ठीक है, इन तीन चीज़ों पे आर डिपेंड करता है। तो R is equals to rho L upon A, ठीक है, R is equals to rho L upon A ये होता है। Resistance of two wires are same, इसमें इस केस में क्या है कि रेजिस्टेंस जो है दो वायर्स का वो सेम है। When two resistors are connected in series equivalent resistance is this. जब दो रेजिस्टेंस को हम लोग सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं, दो रेजिस्टेंस को जब हम सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हमारे पास आ जाती है टू आर, ठीक है। तो पी वन क्या हो जाएगा, पी हमारे पास हो जाएगा V square upon two R, ठीक है। तो पी हमारे पास आ जाएगा V square upon two R, ठीक है। अब हमारे पास दो रजिस्टर्स जब पैरेलल में कनेक्ट होते हैं तो उसका फॉर्मूला ये होता है, ये आप लोगों को याद कर लेना है, ठीक है। ये वाला नहीं, इधर नहीं, R R into R, R one R two और R one plus R two, ये होता है फॉर्मूला जब दो भी दो रजिस्टर्स पैरेलल में कनेक्ट होते हैं। अब क्योंकि दो रजिस्टर्स बिल्कुल सेम हैं तो आर इंटू are और आर प्लस are, तो आर इंटू are क्या हो जाएगा, टू are हो जाएगा और आर प्लस are हो जाएगा, ये भी टू are हो जाएगा, राइट। सॉरी ये वाला जो है आर इंटू are जो है वो आर स्क्वायर हो जाएगा और ये हो जाएगा टू are, तो एक आर से एक आर कट जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा आर बाई टू, ठीक है। तो आर बाई टू आ गया जब दो रजिस्टर्स पैरेलल में कनेक्ट होते हैं। दो रजिस्टर्स बिल्कुल सेम है, पैरेलल में कनेक्ट है तो आर बाई टू और सीरीज़ में कनेक्ट है तो टू are. अब इन दोनों का हम लोग रेशियो निकाल देंगे तो पी टू क्या हो जाएगा, V square R by two, क्योंकि जब पैरेलल में है तो आर बाई टू और उसमें क्या हो जाएगा, इधर पे है तो, तो two V square by R. अब इन दोनों का हम लोग का रेशियो आ जाएगा इस तरीके से। यहाँ पे देखो, यहाँ पर हम लोग का रेशियो आ जाएगा, ये वाला इधर, इधर वाला ये ऊपर की तरफ P one upon P two के लिए वाला ऊपर और ये वाला इधर वाला नीचे। तो देखो we square से we square cut जाएगा, ठीक है, और हमारा आर से आर कट जाएगा और टू अपॉन टू फोर, देखो इस तरीके से हो रहा है। यहाँ पे देखो V square upon two R, ठीक है, और इंटू ये वाला जो है we square और नीचे वाला आर ऊपर चला जाता है, आर से आर कट गया, ठीक है, we square से we square cut गया और टू इंटू टू हो गया, यानी कि वन अपॉन फोर बच गया। तो P one upon P two का जो रेशियो है वो हो जाएगा वन अपॉन फोर, या P one upon P two का रेशियो हमारे पास वन अपॉन फोर यानी कि वन रेशियो फोर आ जाएगा। दो वायर थे बिल्कुल सेम थे, एक बार सीरीज़ में कनेक्ट कर दिया और एक बार पैरेलल में कनेक्ट कर दिया, फिर उनका रेशियो निकाल दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how is volt meter connected in a circuit to measure potential difference between two point. तो वोल्ट मीटर को हम लोग सर्किट में कैसे कनेक्ट करते हैं अगर हमें दो पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस निकालना हो तो। तो volt meter is always connected in parallel with circuit element to measure the potential difference across it. तो वोल्ट मीटर को हमेशा हम लोग पैरेलल में कनेक्ट करते हैं। Volt meter is always connected in parallel. तो वोल्ट मीटर जो है उसको हमेशा हम लोग पैरेलल में कनेक्ट करते हैं सर्किट के साथ to measure the potential difference across it. अगर हम लोगों को पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करना है ना, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए हम लोग वोल्ट मीटर को हमेशा पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए हम लोग वोल्ट मीटर को हमेशा पैरेलल में, ठीक है, हमेशा पैरेलल में कनेक्ट करते हैं। वोल्ट मीटर की पोटेंशियल डिफरेंस को हम लोग मेजर करने के लिए हमेशा पैरेलल में कनेक्ट करते हैं। नेक्स्ट है, Everyone, welcome to Learnerbee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग class10 science की बुक का चैप्टर 12 Electricity Exercise के क्वेश्चन 6 से आगे के क्वेश्चंस देखेंगे। इससे पहले का जो है सब कुछ कंप्लीट है, आप लोगों को सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और हमारा टेलीग्राम ग्रुप है उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। तो जो क्वेश्चन 6 है उसमें है a copper wire has a diameter of point five M M. तो जो डायमीटर है कॉपर का एक वायर है, ठीक है, उसका जो डायमीटर है वो हमें दे रखा है 0.5 एम एम, राइट। और जो रजिस्टिविटी है वो हम लोग को दे रखी है 1.6 into ten to the power minus eight. What will be the length of this wire? अब इस वायर की लेंथ क्या होगी कि मतलब वायर की लेंथ कितनी होगी अगर रेजिस्टेंस जो है वो 10 ओम है, यानी कि हमें डी दे रखा है, रो दे रखा है, आर दे रखा है और हम लोगों को लेंथ निकालनी है। फिर उसके बाद how much does the resistance change if the diameter is doubled. अगर फिर सेकंड पार्ट में हमें बताना है कि अगर डायमीटर को हम लोग दुगना कर देंगे तो रेजिस्टेंस क्या होगी। तो हमें डायमीटर गिवन है, रो गिवन है, यानी कि रेजिस्टिविटी गिवन है, लेंथ निकालनी है, रेजिस्टेंस हमें गिवन है। तो देखो सिंपल सा हम लोगों के पास फॉर्मूला है R is equals to rho L upon A. ये हमारा फॉर्मूला है। हमारे पास रो है, हमारे पास आर है, हमारे पास एल निकालना है और ए जो है, ए की जगह ना आप लोग इस तरीके से रखते हैं। देखो हमारा ये वाला जो फॉर्मूला है ना, इसमें हम सारी की सारी वैल्यूज़ पुट कर दें। ये आपने ये वाला देख लिया होगा, अब मैं वैल्यूज़ पुट करके आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो आर की जगह हम लोग क्या रखेंगे, 10 रखेंगे। तो इसमें आर की जगह 10 रख दिया, रो है हमारे पास 1.6 into ten to the power minus eight, L तो है नहीं, एल तो निकालना है, इंटू एल रख देंगे, अपॉन में ए। ए हम लोगों को क्या है, डायमीटर गिवन है, तो हमें क्या करना है, डायमीटर जब भी होता है और हमें नीचे जो ए है ना इसकी जगह हम लोग लिखते हैं पाई डी स्क्वायर अपॉन 4। तो ये आप लोगों को याद कर लेना है कि ए के जगह हम लोगों को लिखना होता है पाई डी स्क्वायर अपॉन 4, ठीक है। ए के जगह क्या लिखना है, पाई D square upon 4। Very important ये, क्योंकि एग्जाम में भी क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं, तो आपको याद कर लेना है कि ए की जगह पाई डी अपॉन 4। तो अब क्या करेंगे, देखो ये जो नीचे होता है ना 1 2 3, तीन लेयर्स बन रही हैं, तो ये वाला जो 4 है कैसे जाएगा, अब देखो 1.6 into ten to the power minus eight और एल आप लोग यहाँ पे ऐसे करके मल्टीप्लाई में अगर रखते हैं, पाई की जगह क्या रख देते हैं, पाई की जगह फिलहाल आप पाई छोड़ दो, डी की जगह आप लोग रख दो 0.5 इंटू 0.5, क्योंकि स्क्वायर है, है ना, और अपॉन 4। अब क्योंकि अपॉन नीचे 4 यहाँ पे था तो ऊपर जब भेजेंगे ना तो ये ना 4 ऊपर की तरफ चला जाएगा, क्योंकि अपॉन अपॉन में इस तरीके से बार बार अपॉन नहीं रख सकते, तो हम लोग यहाँ पे ये ऊपर 4 चला जाता है जब भी सारे अपॉन में होते हैं। अब पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव हमें निकालना है एल, तो जो निकालना होता है ना उसको हम लोग छोड़ते हैं अकेला।
तो शिफ्टिंग करते हैं, ये जो नीचे वाला है ये ऊपर टेन के साथ मल्टीप्लाई में चले जाएगा, तो ten into pi into point five into point five, ठीक होगी चाहे ये हो गया अपने पास। फिर उसके बाद ये जो है हमारा एल तो इधर अकेला बच जाएगा और नीचे की साइड आ जाएगा हमारे पास वन पॉइंट सिक्स इंटू ये वाला four into ten to the power minus का एट, ठीक है, ये चीज़ हो जाएगी, इतना आ गया हमारे पास, राइट। अब एक चीज़ और यहाँ पे देखो, यहाँ पे एम एम था, डायमीटर एम एम में था और ये वाली चीज़ जो थी हमारी मीटर में थी, तो एम एम को मीटर में चेंज करने के लिए एम एम को हम लोगों को मीटर में चेंज करना है, तो एम एम को मीटर में चेंज करने के लिए ten to the power minus six लगेगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर हम लोगों का इधर नीचे ten to the power minus six भी आएगा, क्यों? क्योंकि हमने यूनिट चेंज करी है, क्योंकि ये डायमीटर एम एम में था और हमने इसको मीटर में चेंज कर दिया, तो इसलिए यहाँ पे ऊपर की तरफ ten to the power minus six भी आ जाएगा। तो ये हमारी पूरी की पूरी इक्वेशन बनी है, इसको हमें सॉल्व करना है। तो ten to the power minus six था और ten to the power minus eight, तो मैं आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ। ये वाला मैं रब कर रही हूँ, ठीक है। अब यहाँ से देखो ten to the power minus six minus eight था, ten to the power minus six और माइनस एट जो है ये ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा अपना प्लस का, तो ten to the power eight, क्योंकि शिफ्टिंग करते हैं ना इसकी, तो ये प्लस का हो जाएगा, तो ऊपर हमारा बचेगा माइनस सिक्स और माइनस और प्लस का एट, तो यानी कि अब ये हो गया इंटू प्लस का टू, है ना, तो ten to the power two हमारे पास आ गया। अब ये इधर टेन एक और था, ये वाला टेन भी था, तो ten to the power three types कुछ आ गया हमारे पास। अब इसमें हम लोगों का फिर देखो बच्चों पूरा जो है सॉल्व ही करना है इसके बाद, तो अब हमारे पास पाई बचा, पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव था तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव बच जाएगा, ये वाला point five point five zero point two five, ये बचेगा four into one point six, ठीक है। और पाई, पाई की वैल्यू आप लोग रख लेना three point one four into zero point two five और upon four into one point six. इसकी आप जब कैलकुलेशन करोगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा L is equals to one twenty two point seven two metre. तो एल आ गया। अब नेक्स्ट जो पार्ट था, how much does the resistance change if the diameter is doubled. अगर जो डायमीटर है उसको हम लोग डबल कर देंगे तो रेजिस्टेंस पे क्या असर पड़ेगा। रेजिस्टेंस होती है आर, डायमीटर नीचे होता है, तो अगर हम लोग डायमीटर को दुगना कर देंगे तो क्या होगा, रेजिस्टेंस चौगुनी हो जाएगी। ये तो ना आप याद रख लो, क्योंकि ना एमसीक्यूज में बहुत ज़्यादा आता है कि जो आर जो है ना वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है ए के, तो अगर डायमीटर दुगना होगा ना, डायमीटर डबल होगा तो रेजिस्टेंस जो है वो चौगुनी हो जाएगी। अगर डायमीटर डबल होगा तो फिर डायमीटर का क्योंकि स्क्वायर होता है तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगी, रेजिस्टेंस फोर टाइम्स हो जाएगी, ठीक है। न्यू रेजिस्टेंस होगी टू पॉइंट फाइव, क्योंकि पहले रेजिस्टेंस हमारे पास कितनी आ रही थी, ये आ रही थी, फिर उसकी फोर टाइम्स करके हो जाएगी।
फोर टाइम्स डिक्रीज हो जाएगी क्योंकि नीचे की तरफ है, इसलिए रेजिस्टेंस फोर टाइम्स डिक्रीज हो जाएगी। तो टेन थी तो चार गुनी डिक्रीज होकर टू पॉइंट फाइव ओम आ जाएगा। नेक्स्ट है Question 7, the values of current I flowing in a resistor for the corresponding values of potential difference V across the resistor are given below. तो I की ये वैल्यूज़ हैं और V की ये वैल्यूज़ हैं। हम लोगों को एक ग्राफ प्लॉट करना है, V और I का ग्राफ प्लॉट करना है and calculate the resistance of that resistor. तो रेजिस्टेंस हम लोगों को वी आई ग्राफ की करनी है। तो वी आई ग्राफ में जो होता है ना, ऊपर की तरफ ये आई में आता है और इस तरफ जो है वो वी आता है। तो आई हमारा क्या क्या है, point five, one, two, three, four. तो इस तरीके से देखो आई वाला ग्राफ प्लॉट होगा, ठीक है, ऐसे करके यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा, फिर उसके बाद पॉइंट फाइव, फिर वन, फिर उसके बाद टू, फिर उसके बाद हमारे पास थ्री, फिर फोर, राइट। फिर अगर हमारा वोल्ट देखो तो इधर वन पॉइंट सिक्स आ जाएगा, फिर थ्री पॉइंट फोर आ जाएगा, सिक्स पॉइंट सेवन आ जाएगा, टेन पॉइंट टू आ जाएगा और फिर थर्टीन पॉइंट थ्री, और ऐसे ऐसे करके ये यहाँ पर और ऐसे यहाँ पर ये वाला यहाँ पर ये ऐसे इस तरीके से हमारा स्ट्रेट लाइन ग्राफ हमारा ड्रॉ हो जाएगा, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन ग्राफ आ जाएगा। तो ओम्स लॉ जो है, ओम्स लॉ क्या होता है, V is equals to I R हमारा ओम्स लॉ होता है। तो इसमें हम लोग अगर वैल्यूज़ पुट करें V is equals to I R, तो आई क्या हो गया, I is equals to V upon R, है ना। ये अगर हम वन भी हटा दें तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं V upon R, I is equals to V upon R होता है। तो the slope of the graph I versus V gives one upon R. तो हम लोग कैसे करके निकालेंगे, अगर हम लोग को वन अपॉन आर निकालना है ना, तो उसका स्लोप, स्लोप यानी कि इस तरीके से होता है। देखो दो डिफरेंस ले लेंगे, एक ये थ्री और वन ले लिया हम लोगों ने और नीचे थ्री वाला टेन और थ्री, दो दो करके हम लोग माइनस कर लेते हैं एक गैप छोड़ के, तो थ्री माइनस वन हमारे पास टू आ जाएगा और ten point two minus three point four हमारे पास ये आ जाएगा। इस तरीके से two upon six point eight हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये देखो रेजिस्टेंस, तो R is equals to two upon six point eight, point हटाएंगे ज़ीरो बढ़ा देंगे। अब इसको हम लोग अगर काटें तो टू वन ज़ा टू, टू टेन ज़ा ट्वेंटी और टू थ्री ज़ा सिक्स और टू फोर ज़ा एट, फिर टू फाइव ज़ा टेन और टू वन ज़ा टू और टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो फाइव अपॉन सेवनटीन करके हम लोगों के पास इस तरीके से आ जा रहा है। फिर आगे आप लोग सॉल्व करेंगे तो ये वन अपॉन आर था, अब इसको उल्टा कर दोगे तो आर हो जाएगा, यानी कि सेवनटीन अपॉन फाइव हो जाएगा। अब सेवनटीन अपॉन फाइव, क्योंकि वन अपॉन आर था ना, हमें आर निकालना है तो हम इसको भी उल्टा कर देंगे, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और ठीक है, और फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो थ्री पॉइंट फोर हमारे पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है व्हेन अ, आ गया ना आप लोगों को समझ, देखो ना क्या होता है कि वन अपॉन आर है ना, वन अपॉन आर ये टू अपॉन एट है, two, two upon six point eight, तो वन अपॉन आर है, जब आर करेंगे हम, क्योंकि वन अपॉन आर की जगह आर जब उल्टा करेंगे इसको तो ये भी उल्टा हो जाएगा, तो आंसर ऐसे निकलेगा।
क्वेश्चन एट है, when 12 volt battery is connected across an unknown resistor, 12 volt की बैटरी हम लोग कनेक्ट करते हैं एक रजिस्टर से, there is a current of 2.5 mega ampere in the circuit, find the value of resistance of the resistor. तो फिर से ओम्स लॉ लगेगा, V is equals to I R, V is equals to I R हम लोगों ने लगाया, तो R is equals to R को अकेला छोड़ेंगे तो आई वी के नीचे, R is equals to V upon I, right, R is equals to V upon I आ जाएगा। तो वी हमारे पास 12 है और आई हमारे पास मेगा एम्पियर, तो इसको हम लोग एम्पियर में चेंज करने के लिए मिली एम्पियर है तो मेगा नहीं sorry milli ampere, 2.5 into ten to the power minus three करेंगे और जब इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा। सिंपल सा था, देखो करके दिखाऊँ मैं आप लोगों को, ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें करने के लिए। आ, ये देखो ten to the power minus three थी तो ऊपर जा करके ये प्लस थ्री हो जाएगी और ये twelve upon two point five था, पॉइंट हटाएंगे ज़ीरो बढ़ा देंगे। अब फिर उसके बाद कैलकुलेशन करनी है तो ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड होता है, राइट, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, नीचे बचा ट्वेंटी, पॉइंट लगाया ज़ीरो बढ़ाया और ट्वेंटी फाइव एट ज़ा टू हंड्रेड होता है, तो four point five into ten to power three ohm answer आ गया हमारे रेजिस्टेंस का। क्वेश्चन नाइन है, बैटरी ऑफ 9 वोल्ट, 9 वोल्ट की बैटरी है, is connected in series with resistors this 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 respectively, how much current would flow through 12 ohm resistor. तो एक बैटरी है वो सीरीज़ में कनेक्टेड है, जब भी सीरीज़ में कनेक्टेड होता है ना, कनेक्शन होता है, तो रेजिस्टेंस को हम लोग जितने भी होते हैं सबको ऐड कर देना होता है। तो point two, point three, point four, point five, twelve, इन सारे के सारे जो रेजिस्टेंसेज हैं ना, इन सबको हमें क्या कर देना है, ऐड कर देना है अगर हम लोगों को सीरीज़ का निकालना है तो इन सबको आप ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद जब ये सारे के सारे आप ऐड कर देंगे तो ऐड करने के बाद आपके पास आंसर आ जाएगा थर्टीन पॉइंट फोर ओम, ठीक है, thirteen point four ohm answer आ जाएगा। तो V is equals to I R, V is equals to I R आ जाएगा, तो I क्या हो जाएगा, I is equals to V upon R, ये हमारे पास आ जाएगा। तो I is equals to V upon R, तो V की जगह आप लोग नाइन रखोगे क्योंकि वोल्टेज नाइन है और इसका जो कंबाइंड रेजिस्टेंस है वो थर्टीन पॉइंट फोर है, तो I की वैल्यू हमारे पास ये आ जाएगी। ठीक हो गया। तो ट्वेल्व ओम वाले रजिस्टर के लिए V is equals to series में निकालें और सीरीज़ में तो सबका आ, सारा जो करंट होता है वो हमारा सिमिलर ही फ्लो करता है, तो आई सबके लिए ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट है question number ten, how many 176 ohm resistors in parallel are required to carry 5 ampere current on a 220 volt line. तो रेजिस्टेंस, नंबर ऑफ रेजिस्टर्स जो है वो एन है क्योंकि हमारे पास है नहीं, how many resistors है वो निकालना है, तो नंबर ऑफ रेजिस्टर्स हमारे जो हैं वो एन आ जाएंगे। तो पैरेलल अगर कॉम्बिनेशन है, क्योंकि पैरेलल में हमें गिवन है, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन के लिए तो इक्विवेलेंट रेजिस्टर हम लोग क्या करते हैं कि ऊपर इस तरीके से लिख देंगे और नीचे नंबर ऑफ रेजिस्टर्स एन करके निकाल देंगे। फिर हम लोग लगाएंगे Ohm's law, V is equals to I R, V is equals to I R लगा दिया, तो वी तो हम लोग को गिवन है two twenty volt, V two twenty volt is given.
आई जो करंट है वो फाइव है और आर जो है वो ये हम लोग का आ जाएगा one seventy six upon N. तो हम क्या करेंगे, फाइव को इधर भेज देंगे, क्या हो जाएगा, एन को हमें अकेला छोड़ना है तो एन को इधर भेज देते हैं, एन डिवाइड में था उधर जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा, है ना, इंटू टू ट्वेंटी के साथ। अब फिर से एन को अकेला छोड़ते हैं तो five into one seventy six, अब क्योंकि टू ट्वेंटी मल्टीप्लाई में इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा, तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे ना तो आंसर हमारे पास फोर आ जाएगा। देखो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और फिर उसके बाद यहाँ पे देखो ना टू टू ज़ीरो, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी यहाँ पे आ जाएगा, फिर उसके बाद फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फोर्टी फोर आ गया था। फोर्टी फोर जो है, फोर्टी फोर फोर ज़ा क्या होता है, फोर्टी फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर ज़ा सिक्सटीन और फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और सेवनटीन, वन सेवेंटी सिक्स, तो इक्वल टू यहाँ पे फोर आ गया। तो एन की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, एन की वैल्यू हमारे पास आ गई फोर। तो therefore four resistors of one seventy six ampere, sorry one seventy six ohm are required to draw five ampere current on two twenty volt line. ठीक है, इस तरीके से ये हमारा हो जाएगा। तो हम लोगों ने इसमें six seven eight nine ten पांच क्वेश्चंस देख लिए। अब आगे के क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिए। और ये वाला कंसेप्ट आप लोगों को समझ में आ गया है ना, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पैरेलल में क्या होती है, क्योंकि आर जो है इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैसे निकालते हैं, R one plus R two ऐसे करके निकालते हैं ना। फिर उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, हम लोग नीचे एलसीएम ले लेते हैं, तो ये तो आर वन are to हो जाता है, ऊपर वाला हो जाता है R two plus R one. तो R two plus R one हम लोग को दे रखा है, how many resistors, इतने रजिस्टर्स दे रखे हैं, तो यानी कि रजिस्टर्स का सम ये दे रखा है। फिर इनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो हम लोगों ने एन यहाँ पर नीचे मान लिया है, तो इसलिए one seventy six upon N हम लोगों का पैरेलल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस टाइप का आ गया है, राइट। तो ये हो गया हमारा। अब आगे के हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अच्छा लगा है तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you. Hello everyone, welcome to learnerbee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम class10 science की बुक का चैप्टर 12 Electricity का एक्सरसाइज का क्वेश्चन 11 देखने वाले हैं। इससे पहले सारे के सारे क्वेश्चंस कवर्ड हैं, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Show how would, uh, show how you would connect three resistors. तीन रेजिस्टर्स को आप कैसे कनेक्ट करेंगे? Each of resistance six ohm so that the combination has a resistance of nine ohm and four ohm. तो आप किस तरीके से कनेक्ट करेंगे छः रेजिस्टर्स को, आ, मतलब तीन रेजिस्टर्स को जो कि छः ओम के हैं, कि भाई एक बार तो रेजिस्टेंस नाइन ओम आ जाए और एक बार फोर ओम आ जाए। तो देखो सीरीज़ में कर सकते हैं, पैरेलल में कर सकते हैं, कुछ कॉम्बिनेशंस बना करके कर सकते हैं, तो वही हम देखते हैं। तो R one, if all the three resistors are connected in series, जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, सारे के सारे अगर सीरीज़ में कनेक्ट हैं तो यानी कि six plus six plus six, आप मल्टीप्लाई मत करो क्योंकि रजिस्टर्स ऐसे करके, तो एटीन, एटीन ओम आ जाएगी। तो क्या एटीन ओम आंसर है? नहीं है। अगर सारे के सारे तीनों पैरेलल में कनेक्ट हों, तीनों के तीनों पैरेलल में कनेक्टेड हैं, तो हमारा आंसर टू ओम आ रहा है, बट या नाइन और फोर ओम तो हमारा आ ही नहीं रहा है। If two resistors are connected in series and one in parallel, अगर एक सीरीज़ में होगा, मतलब दो सीरीज़ में होंगे और एक पैरेलल में होगा, दो सीरीज़ में होंगे तो इसका मतलब है six plus six, six plus six यानी कि ट्वेल्व, तो ट्वेल्व हो गया और एक पैरेलल में यानी कि सिक्स। तो इस तरीके से आप लोग दो सीरीज़ में और एक पैरेलल में होंगे तो ऐसे करके कंडीशन बन जाएगी। देखो ऐसे करके कैसे कि दो तो हमारे सीरीज़ में है और एक पैरेलल में, और नीचे तो सारे के सारे ऐड ही होते हैं। तो ये हो जाएगा ट्वेल्व और ट्वेल्व इंटू सिक्स और अपॉन एटीन, सिक्स थ्री जा एटीन और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। तो एक आंसर तो हमारा आ गया ये वाला। फोर ओम हमारा कब आ जाएगा? जब दो रजिस्टर्स जो हैं वो सीरीज़ में होंगे और एक पैरेलल में होंगे, तब हमारा जो आंसर है वो फोर ओम आ जाएगा। ठीक है, और नेक्स्ट वाला अगर दो रजिस्टर्स पैरेलल में होंगे और एक सीरीज़ में होगा तो नाइन ओम आ जाएगा। दो रजिस्टर्स हमारे पैरेलल में थे, ठीक है, और एक सीरीज़ में था, दो रजिस्टर्स पैरेलल में थे और एक सीरीज़ में था, तो हम लोगों का आंसर नाइन ओम आ जाएगा। तो six by two plus six, तो हाँ, तो हमारे पास नाइन आ गया। इस तरीके से हो गया ना, ठीक है। तो यही हम लोगों को करना था कि एक बार तो देखो कब फर्स्ट वाला केस कब बनेगा, if two resistors are connected in parallel and one is in series, तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस नाइन ओम। तो दो हमारे जो है सीरीज़ में है और एक पैरेलल में है तो हमारा नाइन ओम आ जाएगा। और हमारे दो पैरेलल में है और फिर एक सीरीज़ में है तो हमारा जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो फोर ओम आ जाएगा। तो ये हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, several electric bulb design to be used on two twenty, समझ में आ गया ना आप लोगों को? हमें क्वेश्चन में ये था कि एक बार तो तीन रजिस्टर्स हैं जो कि सिक्स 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 के हैं, ठीक है, तीनों के तीनों जो है सिक्स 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 रेजिस्टेंस के हैं। अब हमें इनको कैसे कनेक्ट करें कि एक बार हमारा इन सब का कनेक्शन का आंसर नाइन ओम आ जाए और एक बार आंसर फोर ओम आ जाए। तो हम दो, दो को करेंगे सीरीज़ में और फिर उन दोनों को पैरेलल में, फिर दो को हम लोग पैरेलल में और सीरीज़ में, तो हमारे रिस्पेक्टिव आंसर्स आ जाएंगे। क्वेश्चन ट्वेल्व है, several electric bulb design to be used on 220 volt electric supply line are rated 10 volt. ठीक है, तो कुछ इलेक्ट्रिक बल्ब्स हैं जो 220 वोल्ट की इलेक्ट्रिक सप्लाई से कनेक्टेड हैं और उसमें जो है वो 10 वॉट के हैं बल्ब जो हैं। How many bulbs can be connected in parallel with each other across the two wire of 220 volt line if maximum allowable current is 5 ampere. ठीक है, तो ये क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन में हमें बोला गया है कि कुछ बल्ब जो हैं वो कनेक्टेड हैं, किस वोल्टेज जो है उन बल्ब की वो 220 वोल्ट है और उनका जो वॉट है पावर, ठीक है, पावर सप्लाई वो 10 वॉट की है। How many elect how many lamps can be connected in parallel, तो कितने लैम्प्स को हम पैरेलल में कनेक्ट कर सकते हैं with each other across the two wires of 220 volt Line if the maximum allowable current is this. तो मैक्सिमम जो करंट आ सकता है वो फाइव एम्पियर आ सकता है। तो हम लोग कितने बल्ब्स को पैरेलल में कनेक्ट कर सकते हैं? तो देखो पावर इज इक्वल्स टू क्या होता है, वी स्क्वायर अपॉन आर होता है, है ना। अब हम लोगों को इसमें आर निकालना है और वी तो हमारा है R is equals to V square, V हमारे पास है टू ट्वेंटी और टू ट्वेंटी का स्क्वायर और फिर इधर नीचे पी, पी हम लोगों को क्या दे रखा है, हमारा यहाँ पे पी दे रखा है टेन वॉट, है ना। पी यहाँ पर हम लोगों को टेन वॉट गिवन है, तो यहाँ पे पी लिख दोगे two two zero into two two zero और पी जो है अपॉन में टेन, ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा तो हमारा जो आंसर आ जाएगा वो फोर एट फोर ज़ीरो आ जाएगा। इधर देखो सॉल्व करके। फिर अब हम लोग को निकालना है कि भाई हम लोग कितने लैंप्स को कनेक्ट कर सकते हैं। As all the resistance are in parallel are similar, current divides equally among them. तो करंट जो है वो इक्वली डिवाइड होता है जब कनेक्शन जो है वो पैरेलल में होता है, राइट। जब पैरेलल में है तो करंट इक्वली डिवाइड होता है, तो हमारा ये आ जाएगा करंट जो है वो सब में बिल्कुल इक्वल जाएगा। करंट है फाइव एम्पियर है, तो सारे के सारे जितने भी हैं वो इक्वल करंट जाएगा। तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, N is equals to I, I जो है हमारा करंट है वो है two twenty upon four eight four zero is equals to five हमारे पास आ जाएगा, क्योंकि आई यानी कि जो करंट है वो हम लोग इस तरीके से निकाल देंगे। टू ट्वेंटी यानी कि वोल्ट हो गया टू ट्वेंटी, और फिर उसके बाद हम लोगों को जो हमारा रेजिस्टेंस आया है वो ये आया है, यानी कि I is equals to V upon R जब हम लोग लगाएंगे, यहाँ पर हम लोगों ने I is equals to V upon R लगा दिया है, तो N is equals to V upon R, I यहाँ पर जो है वो we upon are हम लोगों ने रख दिया है, is equals to five. तो N is equals to V की जगह आप लोग रखोगे टू ट्वेंटी और आर की जगह रखोगे four eight four zero is equals to five, ठीक है। तो बस शिफ्टिंग हम लोगों को कर देनी है और शिफ्टिंग करके हमारा आंसर आ जाएगा। इधर ये जाएगा ऊपर, ऐसे करके हो जाएगा five into four eight four zero upon two twenty, zero से ज़ीरो कटेगा, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट और टू टू ज़ा फोर। तो two forty two into five हम लोग जब पूरा सॉल्व कर लेंगे, अलेवन से फिर डिवाइड कर देंगे तो हमारा एन की वैल्यू आ जाएगी वन हंड्रेड टेन। तो therefore one hundred ten bulbs in parallel are required to draw five ampere current on two twenty volt line. तो इसमें हम लोग को निकालना था कि भाई कितने लैंप कनेक्ट करे जा सकते हैं, ये हम लोगों को इसमें निकालना था। तो पहले हमने निकाला ये वाला formula, P is equals to V square upon R होता है, तो हमारा आर इधर जाएगा, पी नीचे आ जाएगा, R is equals to V square upon P, तो हमारा आर आ गया, आर आ गया। फिर उसके बाद हमारा नंबर निकालना था ना कितने हैं, तो एन इज इक्वल्स टू क्या है, I is equals to five, तो आई क्या हो जाएगा, आई की जगह हम लोगों ने we upon are रखा और हमारा आंसर यहाँ पर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, A hot plate of electric oven connected to a 220 volt line has two resistance coil A and B. तो एक हॉट प्लेट है, ठीक है, hot plate of electric oven, electric oven की एक हॉट प्लेट है जिसका जो वोल्टेज है जनरली देखो 220 वोल्ट ही हम लोग को मिलता है। अ, उसमें दो रेजिस्टेंस कॉइल हैं, दो कॉइल जुड़ी हुई हैं और दोनों कॉइल्स का जो रेजिस्टेंस है, दोनों के दोनों कॉइल का रेजिस्टेंस 24 एम, ओम, 24 ओम है, which may be use separately in series और इन पैरेलल। अब ये जो है रेजिस्टेंस है सेपरेटली मतलब सीरीज़ में भी लगा सकते हो आप लोग और पैरेलल में भी लगा सकते हो। What are the currents in the three cases, तो इन तीनों के तीनों केस में करंट क्या होगा ये बताना है। तो when resistance is 24 ohm, uh, 24 ohm is only use, when resistance of 24 ohm, सिर्फ एक रेजिस्टेंस यूज हुआ है तो V is equals to I R से ये वाला फॉर्मूला होता है ना, V is equals to I R, तो आई क्या हो जाएगा, आर नीचे पहुंच जाएगा, I is equals to V upon R हमारा हो जाएगा। तो वी हमारा 220 है और आर हमारा 24 है, तो आई की वैल्यू हमारी आ जाएगी 9.17 एम्पियर, ठीक है, ये आ गया। तो करंट हमारा कितना फ्लो करेगा जब एक अलग से यूज़ करेंगे, और जब दोनों के दोनों सीरीज़ में करेंगे तो फिर से वही है कि 24 इंटू 24 दो बार, तो 24 इंटू 2, तो आई हमारा ये आ जाएगा जब हम दोनों के दोनों का इस्तेमाल करेंगे। फिर थर्ड केस आ जाएगा जब दोनों के दोनों पैरेलल कॉम्बिनेशन में हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। When resistors are use in parallel, तो पैरेलल वाला फॉर्मूला लगा देंगे, पैरेलल हो जाएगा तो 220 अपॉन 24 बाई 2 हो जाएगा, तो ये 12 आ जाएगा, twenty two twenty upon twelve, तो आंसर हमारे पास आ जाएगा 18.33 एम्पियर, ठीक है, तो 18.33 एम्पियर आ जाएगा। Current 18.33 flows when resistors are used in parallel combination, ठीक है, तो रेजिस्टर्स जब पैरेलल कॉम्बिनेशन में होंगे तो करंट हमारा इतना आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये सीरीज़ में हमें तीनों कंडीशंस इसमें लगानी है कि अगर रजिस्टर एक बार अकेला सीरीज़ में है, फिर दोनों सीरीज़ में है और फिर अगर पैरेलल में है तो किस तरीके से आएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करते हैं। होपफुली आपको समझ में आया होगा। अच्छा लगा है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you everyone, welcome to Learnerbee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग class10 science की बुक का चैप्टर 12 Electricity के क्वेश्चन आंसर्स देखने वाले हैं, एक्सरसाइज के सॉल्यूशंस। तो क्वेश्चन नंबर जो 14 है, compare the power used in 2 ohm resistor in each of the following circuit. ठीक है, a 6 volt battery in series with 1 ohm and 2 ohm resistors, तो ये फर्स्ट केस है और दूसरा केस ये वाला है। तो फर्स्ट केस देखते हैं, compare the power used in 2 ohm resistor. तो रजिस्टर यानी कि जो आर है, आर की वैल्यू हम लोगों को क्या दे रखी है, आर की वैल्यू दे रखी है 2 ohm. In each of the resistor in the circuit. तो सर्किट इस तरीके से, ठीक है, ऐसे करके कुछ सर्किट हम लोगों का बना हुआ है। उसमें जो बैटरी है वो 6 वोल्ट की लगी हुई है, रजिस्टर एक जो है वो 1 ओम का लगा हुआ है और एक 2 ओम का लगा हुआ है और ये सीरीज़ में जो है कनेक्टेड है। हम लोगों को पावर कनेक्ट कंपेयर करनी है फर्स्ट पार्ट की और सेकंड पार्ट की, ठीक है। तो सीरीज़ में है तो टोटल रेजिस्टेंस कैसे निकलेगा, इसको और इसको ऐड कर दोगे तो 1 ओम 2 ओम को ऐड करके हमारा रेजिस्टेंस जो है वो 3 ओम आ जाएगा।
वोल्टेज हमें सिक्स वोल्ट दे रखी है तो हम करंट निकाल लेंगे। आई का फॉर्मूला क्या होता है, I is equals to V upon R होता है। तो I is equals to V upon R, V की जगह सिक्स रखा, आर की जगह थ्री, तो सिक्स डिवाइडेड बाय थ्री। देखो वी की जगह हम लोग यहाँ पे सिक्स रखेंगे और आर की जगह थ्री रखेंगे, तो आंसर आ जाएगा टू एम्पियर। तो आई जो है करंट हमारे पास टू एम्पियर आ जाएगा। तो I current है और पोटेंशियल डिफरेंस we है अक्रॉस the conductor. तो पावर का फॉर्मूला होता है P is equals to I square R. I हमारे पास टू है और आर हमारे पास दोनों के दोनों देखो हम लोग का इसका एक साइड are हमें ओवरऑल जो आर है compare the power used in two ohm resistor, तो हमारा टू ओम वाले रजिस्टर में कितना होगा वो बताना है। तो आई स्क्वायर और आर जो है टू वाला लेंगे तो फोर इंटू टू यानी कि एट वॉट यहाँ पर हमारे पास आंसर आ जाएगा। अब आप कहेंगे ये थ्री ओम निकाला ही क्यों थ्री वाला, वो इसलिए क्योंकि हमें पूरे के पूरे पूरे सर्किट में सीरीज़ में करंट फ्लो निकालना था। फिर उसके बाद जब हमारा पूरा आई आ गया फिर हमें टू ओम वाले पे करके पूरा सोल्यूशन करना है। तो इस तरीके से ये हो गया। नेक्स्ट पार्ट जो है उसमें हम लोगों का जो है फोर वोल्ट की बैटरी है और पैरेलल में ट्वेल्व ओम और टू ओम का रजिस्टर है। इसमें अब हम लोग को पैरेलल वाला नहीं निकालना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि पैरेलल में जो है वो current is different for resistors in parallel combination. Parallel combination में जो रजिस्टर्स का करंट डिफरेंट होता है, तो हमारा P is equals to V square upon R इसी वाले फॉर्मूले से काम चल जाएगा। वी तो हमें दे रखा है, वी हमें क्या दे रखा है, वी हमें फोर वोल्ट दे रखा है और आर हमें टू वाले से करके निकालना है दोनों में। तो four square upon two, four into four upon two, two से टू टू ज़ा फोर और फोर टू ज़ा एट, तो एट वोल्ट। तो दोनों के दोनों का आंसर हमारा चाहे वो सीरीज़ में पैरेलल में टू ओम वाले रजिस्टर पे जो पावर है वो एट what ही आ रही है। Power consumed by two ohm resistor in both the cases is same and is equal to eight watt. तो दोनों के दोनों केसेस में जो ये टू what ये वाला है ना, टू ओम वाला जो रजिस्टर है ये बिल्कुल सेम पावर कंज्यूम कर रहा है वन ओम पे भी और टू ओम पे भी। तो फोर्टीन वाला हो गया। फिफ्टींथ वाला देखते हैं, two lamps one rated hundred watt at two twenty volt, ठीक है। तो पावर जो है वो हंड्रेड what है और वोल्टेज जो है वो टू ट्वेंटी वोल्ट है, ठीक है। टू लैम्प्स, एक हंड्रेड what है और एक टू ट्वेंटी what है and the other sixty watt and two twenty watt. तो दूसरा वाला जो है वो सिक्सटी what है और टू ट्वेंटी वोल्ट ही है, आर कनेक्टेड इन पैरेलल। ये दोनों जो है ना वो पैरेलल में कनेक्टेड हैं to the electric main supply. Main supply से ये वाले दोनों जो हैं लैम्प्स ना ये सीरी पैरेलल में कनेक्टेड हैं। What current is drawn from the line if the supply is two twenty volt. तो करंट I निकालना है इन दोनों का कि कितना करंट इनसे फ्लो करेगा। तो V is equals to I R होता है, है ना, और I is equals to V upon R होता है। बट हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, हमें दे रखी है पावर। तो पावर वाला इस केस में जो है वो फॉर्मूला हम लोगों का कौन सा लगेगा, तो R is equals to V square upon P, ये वाला फॉर्मूला हम लोग लगा सकते हैं। तो आर वन are to दोनों करके, तो वी जो है वो टू ट्वेंटी वोल्ट है तो टू ट्वेंटी का स्क्वायर और पावर है हंड्रेड वोल्ट, तो two twenty square upon hundred solve करोगे तो आंसर आ जाएगा फोर एटी फोर ओम। फिर उसके बाद दोनों के दोनों जो है रजिस्टर्स वो हमारे पैरेलल में कनेक्टेड हैं, तो पैरेलल में कनेक्टेड हैं तो भाई फिर पैरेलल में ही करके निकालेंगे। Are to वाला जो है लैंप है उसका R two V square upon P two, तो we square we हमारा हो जाएगा टू ट्वेंटी वोल्ट, ठीक है, और पी हमारे पास हो जाएगा हंड्रेड, ये वाला हंड्रेड था और ये वाला हमारा सिक्सटी है, तो सेकंड पी टू जो है वो सिक्सटी है, तो टू ट्वेंटी का स्क्वायर अपॉन सिक्सटी जब आप सॉल्व करोगे तो आपके पास आंसर ये आ जाएगा। इसमें कैलकुलेशन करनी है। अब जब पैरेलल में होता है तो पैरेलल वाला निकालने का फॉर्मूला हमारे पास क्या बनता है, पैरेलल बनता है आर इक्विवेलेंट। जब हम पैरेलल में निकालते हैं तो R one into R two upon R one plus R two ये निकलता है। तो आर वन ये है, are to ये है, इनका मल्टीप्लाई ऐसे करके और अपॉन में प्लस। तो अगर हम लोग करंट का इक्विवेलेंट निकालें तो V is equals to I R होता है और I is equals to V upon R होता है। तो V जो है टू ट्वेंटी है और ये वाला जो पूरा का पूरा है ये नीचे आ जाएगा। तो इसको जब आप कंप्लीट इसको सॉल्व करेंगे ना इस वाले को, तो फोर एटी फोर की देखो फोर एटी फोर की मल्टीप्लाई एट सिक्सटी से और अपॉन four eighty four plus eight sixty, eight hundred six point six seven, तो इसका जो आंसर आएगा ना, इस वाले का आंसर हमारे पास आ जाएगा three hundred two point five. आप कैलकुलेट कर लेंगे, बस इसमें यहाँ पे मेरे को समझाना था। तो three hundred two point five आ जाएगा, इसको टू ट्वेंटी को थ्री हंड्रेड टू फिर डिवाइड हो जाएगा तो आंसर हमारे पास ये आ जाएगा। देखिए इस वाले क्वेश्चन में ना कैलकुलेशन है, फॉर्मूला तो सिंपल सा है, ये वाले फॉर्मूले लग रहे हैं, फिर उसके बाद पैरेलल में निकालना है, फिर ये वाला फॉर्मूला लगना है, बट कैलकुलेशन थोड़ी सी इसकी टफ है। ये हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, which uses more energy, two fifty watt TV, two fifty watt का टीवी ज़्यादा एनर्जी लेता है एक घंटे में, या फिर बारह सौ वॉट का टोस्टर दस मिनट में, इनमें से कौन सा, कौन ज़्यादा एनर्जी लेगा। तो पावर रेटिंग जो है टीवी की वो कितनी है, टू फिफ्टी वॉट है, और energy consumed by TV in one hour, एक घंटे में एनर्जी कितनी कंज्यूम करेगा टीवी, वो कितना होगा, पावर इंटू, ठीक है, टाइम, तो यानी कि घंटे में, तो साठ जो है मिनट के लिए और साठ वाला सेकंड के लिए। तो energy is equals to power कितना है टू फिफ्टी और मिनट सिक्सटी इंटू सिक्सटी, तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा nine into ten to the power five joule, क्योंकि एनर्जी की यूनिट जूल होती है, इसको एक दो तीन तीन जीरो तो यही हो गए, फिर कैलकुलेशन करेंगे तो इस तरीके से आंसर आ जाएगा। पावर रेटिंग ऑफ टोस्टर, फिर से आप ये निकालोगे energy is equals to P into sixty into sixty, ठीक है, तो भाई इसकी है बारह सौ, बट ये चल रहा है सिर्फ दस मिनट के लिए, तो सिक्सटी की जगह क्योंकि दस मिनट के लिए चल रहा है इसलिए हम लोग टेन लगाएंगे, तो ये आएगा seven point two into ten power five. तो टोस्टर जो है वो ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। Toaster consumes more energy compared to TV set, क्योंकि इसने दस मिनट में इतनी सारी ले ली और इसने एक घंटे में इतना ही लिया है, ठीक है। टीवी ने एक घंटे में इतनी एनर्जी ली है और टोस्टर ने दस मिनट में इतनी सारी एनर्जी ले ली, तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि टोस्टर ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करा। आपको देखने में तो लगेगा कि टीवी जो है वो इतनी ले रहा है, बट ये टीवी एक घंटे में ले रहा है और टोस्टर सिर्फ दस मिनट में ये एनर्जी ले ले रहा है, ठीक है।
अगर एक घंटे तक चलेगा तो कितनी ज़्यादा इसकी एनर्जी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन है, an electric heater of resistance eight ohm. Electric heater है, उसका जो रेजिस्टेंस है आर है वो एट ओम है, वो फिफ्टीन एम्पियर का करंट ड्रॉ करता है mains from the service mains two hours. Calculate the rate at which the heat is developed in the heater. तो हीट डेवलप कितनी होगी, आई हमें फिफ्टीन दे रखा है, आर एट दे रखा है, टाइम दे रखा है टू our. तो P is equals to I square R, ये वाला फॉर्मूला लगेगा, आई फिफ्टीन का स्क्वायर आर एट और हमारा एटीन हंड्रेड वॉट. तो एटीन हंड्रेड वॉट जो है वो एनर्जी ये ले लेगा दो घंटे में, ठीक है। तो ये हो गया, पावर इतनी कंज्यूम हो जाएगी, ठीक है। Calculate the rate at which heat is developed. तो जो इलेक्ट्रिक हीटर है ना वो हीट प्रोड्यूस करेगा at the rate of eighteen hundred watt. तो रेट क्या होगा हीट जो है प्रोड्यूस करने का, वो होगा eighteen hundred watt. Next question number eighteen है, एक्सप्लेन करना है why is tungsten used almost exclusively for filament of electric lamps. तो इलेक्ट्रिक लैम्प्स में सिर्फ टंगस्टन का ही इस्तेमाल क्यों होता है? तो आंसर है melting point and resistivity of tungsten is very high, bulbs give light at very high temperature and tungsten is the best material to withstand some temperature. क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है ना इसलिए, और रेजिस्टिविटी भी काफ़ी ज़्यादा होती है, इसलिए टंगस्टन का इस्तेमाल हम लोग करते हैं इलेक्ट्रिक बल्ब्स में। नेक्स्ट है why are the conductors of electric heating devices such as bread toasters, electric irons made of an alloy rather than a pure metal. तो अलॉयज़ के क्यों बनते हैं जो हैं हीटिंग डिवाइसेस, वो मेटल के, प्योर मेटल के क्यों नहीं बनते? तो देखो resistivity of alloy is more compare to resistivity of pure metal. तो प्योर मेटल की जो रेजिस्टिविटी होती है ना वो जो है कम होती है एज़ कंपेयर टू अगर हम एलॉयज़ की बात करें। एलॉयज़ होते हैं मिक्सचर्स कई सारे मेटल के। दस conductors of electric heating devices such as bread toaster and electric irons made of an alloy rather than a pure metal. इसलिए क्योंकि भाई रेजिस्टिविटी जो है ज़्यादा होती है उसकी अलॉयज़ की, इसलिए उनका इस्तेमाल किया जाता है टोस्टर हीटिंग डिवाइस बनाने के लिए। नेक्स्ट है how does the resistance of a wire vary with its area of cross section. मतलब रेजिस्टेंस एरिया के साथ कैसे चेंज होती है। तो in series connection if one element, in series connection if one circuit elements get damage, circuit breaks at that point and the rest of the element doesn't work. Moreover, in series connection voltage distributes among the circuit elements and each element doesn't get appropriate voltage to work. तो सीरीज़ कनेक्शन में क्या होता है ना कि अगर एक चीज़ ख़राब होगी ना तो सारी की सारी चीज़ें ख़राब हो जाएंगी, तो ये दिक्कत होती है सीरीज़ में। तो series connection if one circuit element अगर डैमेज हो जाएगा तो बाकी सारे जितने भी उसके साथ जुड़े हुए हैं वो सब डैमेज हो जाएंगे। सीरीज़ कनेक्शन में जो वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो हर एलिमेंट का वो अप्रोप्रिएट नहीं होता, किसी को ज़्यादा चाहिए किसी को कम चाहिए, बट सीरीज़ में जो है हिसाब किताब थोड़े गड़बड़ हो जाते हैं, इसलिए सीरीज़ नहीं बढ़िया होती है। हमारे घर में जो कनेक्शन होता है वो पैरेलल में होता है। Why are copper and aluminium wires usually employed for electricity transmission? तो कॉपर और एल्यूमिनियम वायर का Electricity ट्रांसमिशन के लिए क्यों इस्तेमाल किया जाता है? तो resistance of a wire is inversely proportional to its cross section of area A. ठीक है, तो आर जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है ए के। ठीक है, तो इसलिए अच्छा हाँ ये डी वाला answer, resistance of a wire vary with its cross section, तो ये कनेक्शन होता है इन दोनों का। नेक्स्ट जो है लास्ट वाला, एल्यूमिनियम और कॉपर वायर का क्यों इस्तेमाल करते हैं, तो रेजिस्टिविटी जो होती है कॉपर और एल्यूमिनियम वायर की वो बहुत ज़्यादा कम होती है and heat generated in them while passing current is very less, thus copper and aluminium wires are usually employed for electric transmission. क्योंकि रेजिस्टिविटी जो होती है वो कॉपर वायर की वो बहुत लो होती है और हीट जनरेट जो होती है वाइल पासिंग वो भी काफ़ी कम होती है, क्योंकि हीट भी कम होती है, रेजिस्टिविटी भी जो है वो कम होती है, तो इसलिए इनका इस्तेमाल करते हैं जो बिजली बचाने के लिए घरों में इन तारों का, कॉपर का और एल्यूमिनियम के वो वायर बने होते हैं। तो सारे के सारे क्वेश्चन आंसर्स वो हमारे कंप्लीट हो गए हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.